Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं black cat के फर्स्ट पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये वो टाइम की बात है जब Knull ने धरती पे हमला किया हुआ था। Felicia हार्डी, जिसको कि black cat भी कहा जाता है, वो और उसके साथी ब्रूनो और डॉक्टर कॉप्स, उन्हें कोई आइडिया नहीं है कि इस हमले का क्या मतलब है। Felicia का पहले भी सिम्बियोट्स के साथ सामना हो चुका है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। वो था एडी ब्रॉक और ली प्राइस के साथ, जो कि वो भूलना चाहती है। उसकी लाइफ में पहले ही काफी कुछ चल रहा है। वो दुनिया के महान चोरों में से एक है, वो है black cat. तो ये सीन है किसी जगह का जहाँ पे कुछ सेना के लोग लगते हैं। तो black cat बताती है, पैसे से ही सब कुछ चलता है। तुम्हें कोई भी चीज चलानी है तो उसके लिए तुम्हें पैसा चाहिए, वो तुम्हें स्पेंड भी करना होगा बनाने के लिए, तुम्हें रिश्वत देनी होगी, औजार भी चाहिए होंगे, डॉक्यूमेंट्स भी और बहुत कुछ। लालच किसी भी डकैती का इंजन होता है, बट मनी उसका फ्यूल होता है। बट ये सब हमारे जैसे चोरों के लिए नहीं है। शील्ड के पास भी बहुत ब्लैक मनी थी जो उन्होंने काफी जगह पे फेंकी हुई है, जैसे वो कोई कैंडी हो, और उसके पीछे का कारण भी सेम है। तो अभी शील्ड नहीं है तो ये खबर फैली है कि काफी जगह पे उनके पैसे ऐसे ही पड़े हुए हैं जिनके बारे में किसी को नहीं पता। बट दिक्कत तो ये भी है कि मुझे भी उस पैसे के बारे में नहीं पता, बट किसी को पता है। तो जैसे कि अभी सिटी को खाली किया जा रहा है, तो ये अच्छा टाइम है उस पैसे के लिए जाने का। शील्ड वाले ऐसा एक गोपनीय रास्ता भी छोड़ गए जो मैनहट्टन के नीचे है, जो किसी को एक पक्का टारगेट बनाता है। तो तुम भी सोच रहे होगे कि कोई ऐसी गोपनीय जगह में कैसे जा सकता है और छुप के गाड़ियों का पीछा भी कर सकता है। मुझे अच्छा लगा कि तुमने ये पूछा। तो वो यहाँ पे स्पाइडर बग्गी को लेके आए हुए हैं। वो कहती है फिर क्या हुआ, वो इसको यूज नहीं कर रहा था, ये तो ऐसे ही वहाँ पड़ी थी। एक टर्म है जिसको कहा जाता है टो कटर। ये ऑस्ट्रेलियन क्रिमिनल स्लैंग है। ये वो लोग होते हैं जो खुद से काम नहीं करते बल्कि किसी और के करने का वेट करते हैं और फिर उसको लूट लेते हैं। हम लोग भी यहाँ पे वही करने वाले हैं। अभी वहाँ पे जमीन को फाड़ते हुए एक ड्रैगन आ जाता है जो कि उनको हिट हो जाता है। तो black cat कुछ टाइम के लिए बेहोश हो जाती है। वो कहती है क्या हुआ, तो उसके साथी कहते हैं ये कोई गू मॉन्स्टर था बॉस, वो जमीन को फाड़ते हुए आया और अभी वो चला गया। तो ब्रूनो उसको कहता है बॉस मैंने आपको कहा था हमें भी यहाँ से निकलना चाहिए। तो वो कहती है तुमने सही कहा था, तुम बगी को लेके जाओ, उस अंडरग्राउंड टनल से तुम जर्सी में पहुंच जाओगे, मैं देख के आती हूँ कि यहाँ पे हुआ क्या है। तो डॉक्टर बोरिस उसको कहता है क्या तुम यहीं स्टे करने वाली हो, या तुम पागल हो, या तुम्हारे दिमाग में चोट लग गई है। तो वो कहती है शायद दोनों ही, बट किसी ने मेरी जॉब को खराब किया है और मैं किसी को ऐसा नहीं करने दे सकती जब तक मैं उसकी आंख ना फोड़ दूं या नाक ना तोड़ दूं। तो वो वहां जाके देखती है कि वहां तो बहुत सारे ड्रैगन होते हैं। तो black cat बताती है न्यूयॉर्क को खाली करने को कहा गया, बट ये तो हमेशा से होता है, ये तो फायर ड्रिल के जैसा है, तुम्हें पता होता है कि इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। इससे पहले भी एलियन का हमला हो चुका है जिसको अवेंजर्स ने स्टॉप किया। ये ऐसे ही तो काम होता है, अवेंजर्स हमेशा उनको स्टॉप कर देते हैं। तुम्हें इसकी आदत पड़ जाती है, इसीलिए तुम कभी सवाल नहीं पूछते कि इन केस वो ऐसा नहीं कर पाए तो।
तो क्या हो सकता है? तो यहाँ वो देखती है कैप्टन अमेरिका को, जो कहते हैं उन सिविलियंस को क्विंजेट में डालो, इन सिम्बियोट्स को यहाँ से भगाओ चाहे जैसे भी हो। तो black cat कहती है क्या क्या ये कोई वैनम का स्टफ है क्या? तो वो कैप्टन अमेरिका को कहती है कि शायद मैं आपको याद ना हूँ, बट हम पहले मिल चुके हैं। तो कैप्टन अमेरिका कहते हैं तुम Felicia हार्डी हो ना, स्पाइडरमैन ने तुम्हारे बारे में बताया था। तो वो कहती है अच्छा उसने। तो कैप्टन अमेरिका कहते हैं मैं ग्लैड हूँ कि तुम यहाँ पे आई, इन सबको रोकने के लिए हमें सभी की मदद चाहिए होगी। तो black cat बताती है मुझे अमेरिका में कभी भी विश्वास नहीं था, इसको चोरी के लैंड पे बनाया गया है, चोरी का जीवन और चोरी की शान, बट वो लोग मुझे ठग कहते हैं, इसीलिए मुझे अमेरिका में बिलीव नहीं है। बट कैप्टन अमेरिका को बोलते हुए देखती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं विश्वास कर सकती हूँ। तो वो कैप्टन को कहती है कोई दिक्कत नहीं है, हम इनको खदेड़ देंगे, तुम लोगों ने इनको संभाला हुआ है ना अच्छे से। तो कैप्टन कहते हैं मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूंगा, हम लोग बैकफुट पे हैं, बट हमने अपने बिगेस्ट गन्स को बुलाया है, हमारे पास है दुनिया के महान जादूगर एक्समैन भी हमारे साइड में है, हमें उन पे विश्वास करना होगा, वो इन मॉन्स्टर को होल्ड करेंगे और हम लोगों को यहाँ से निकालेंगे। तो black cat कहती है बिल्कुल सही कहा, वो तो एक बाज है, उसको देखो तो उसकी शक्तियाँ, शायद उसको याद नहीं है कि कुछ टाइम पहले मैंने भी उसको लूटा है और वो भी दो बार। तभी वो कहती है वेट, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, वो इसको बीट नहीं कर पाएंगे ना, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता। बट वो डॉक्टर स्ट्रेंज को भी अपने काबू में कर लेते हैं और उसको एक बड़े से गोले में बना देते हैं। तो वो कहती है ये तो ऐसा कर सकते हैं। तो उससे पूछा जाता है कि उसके बाद क्या हुआ, तो वो बताती है उसके बाद ऐसा लगा जैसे कोई भयानक सपना हो, जैसे उसके सीन तुम्हें बाद में याद आते हो। डेविल खुद वहाँ पे आया, गॉड ऑफ लाइट भी हमें बचाने के लिए आया, उसको भी फाड़ के रख दिया गया। हमारे हीरोज जिनको ये सब मैस को क्लियर करना था उनको भी अपने काबू में कर लिया गया। उसके बाद मैं वहां से भाग गई। तो ये कहानी वो अपने साथियों को सुना रही होती है। वो कहती है तुम लोगों को तो पता है मैं हमेशा निकल जाती हूँ। उसके बाद मैंने ये सोचा कि ये काम हमारे जैसे लोगों का नहीं है, हम वर्ल्ड को बीट करने वाले नहीं है, हमारे पास कोई कॉस्मिक शक्तियां नहीं है, हम तो बस चीजों को चुराते हैं। बट जैसा कि मैंने पहले कहा उस चीज का क्या नाम है, तो वो उसको जवाब देते हैं नल। तो वो कहते हैं हाँ उसका जो भी नाम है, मैंने अभी भी सोचा है उसका नाक तोड़ने का, जो कि हमें यहाँ पे अल्कामैक्स के पास लेके आता है। मैं एक आदमी को जानती हूँ जो इन सिम्बियोट स्टफ के बारे में जानता है। हे डॉक्टर स्टीव, काफी टाइम बाद मिले हैं। तो स्टीव कहता है तुमसे मिलके अच्छा लगा, पहले एडवर्ड ने मुझे इस डेंजर के बारे में बताया, उसके बाद अभी तुम आई हो, तो क्या तुम मुझे बताओगी तुम्हारे बारे में? क्या अभी भी तुम कोई क्राइम बॉस हो या शांति स्थापित करने वाले लोगों में से या कोई विलेन? तुम लोगों का ट्रैक रखना काफी मुश्किल है। तो वो कहती है ये कह भी कौन रहा है जो वैनम का बेस्ट फ्रेंड है? तो स्टीव कहता है, एडवर्ड ब्रॉक एक हीरो है, वो एक मैन है जिसके पास अच्छी कॉस्मिक फोर्सेस हैं। तो वो कहती है, तुम मुझे उसके जीवनी के बारे में मत बताओ, वो एक खतरनाक निकम्मा है, उससे ज्यादा वो कुछ नहीं है। तुम मुझे ये बताओ, क्या तुम इस क्रू का पार्ट हो या नहीं? तो वो कहता है, क्या मैं तुम्हें ज्वाइन क्यों करूंगा? तो वो कहती है, क्योंकि हमें तुम्हारी नीड है, क्योंकि हम वहाँ पे जाने वाले हैं और उस नल की आंख को फोड़ने वाले हैं, हम उस पे अपनी जॉब करने वाले हैं। तो वो कहता है, क्या तुम नल से कुछ चुराना चाहती हो? ऐसा तुम उससे क्या ही ले पाओगी? तो ये सीन वापस वहाँ की फाइट का होता है। Black Cat देखती है कि उन सिम्बियट गू ने कैप्टन अमेरिका को भी काबू में करना शुरू किया है। वो चिल्लाती है कैप। तो कैप्टन कहते हैं, हार्डी मेरी बात सुनो, अभी बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तुम्हें यहाँ से जाना होगा और फाइट को चालू रखना होगा। तो वो कहती है, नहीं, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। तो कैप्टन कहते हैं, मेरे बारे में भूल जाओ, तुम्हें उसको बाहर निकालना होगा, तुम बहुत ज्यादा स्मार्ट हो, तुम्हें कोई पकड़ नहीं सकता, तुम बच के निकल जाती हो, तुम ही ये काम कर पाओगी, ये तुम्हारे लिए एक ऑर्डर है, यहाँ से निकलो और उसको निकालने का वे ढूंढो, वर्ल्ड को उसकी नीड है हमसे भी ज्यादा। तो वो कहती है, जैसा कि मैंने कहा, हम वर्ल्ड को बीट करने वाले तो नहीं है, ना ही हमारे पास कोई कॉस्मिक शक्तियां हैं, इसीलिए हम एक को चुराने वाले हैं और हम चुराने वाले हैं डॉक्टर स्ट्रेंज को। वो उसकी बात को सुनकर शौक हो जाते हैं। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।